Hello friends, welcome to Examdrive. So आज इस वीडियो में बात करने वाले airports authority of India AAI की तरफ से निकलने वाले न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में। स्टार्टिंग में बता देना चाहता हूँ, ये रिक्रूटमेंट आपका अप्रेंटिसशिप है, बट अप्रेंटिसशिप अच्छा है इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपको लगभग नॉर्मल यहाँ पे स्टाइपेंड जो आपको सैलरी के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। तो अगर आप चाहे तो अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात यह है कि अगर आप अप्रेंटिसशिप करते हैं तो बहुत सारे वैकेंसी है जिसमें आपको वन ईयर का अप्रेंटिस को एज अ आपका एक्सपीरियंस काउंट किया जाता है। कुछ ही वैकेंसी है जिसमें काउंट किया जाता है, बट अगर जिसमें किया जाता है उसमें आपको काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है, क्योंकि आपको यहाँ पे अच्छा खासा स्टाइपेंड भी मिल जा रहा है और इसका एज ए एक्सपीरियंस भी अगर काउंट हो जाएगा, जैसे कि आईओसीएल में, बीपीसीएल में, ये सारा में आपको काउंट किया जाता है। तो अगर आप चाहें तो कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले कि आपका जो अप्रेंटिसशिप है ये आपका किसके लिए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये सिर्फ आपका नॉर्दर्न रीजन के लिए है। तो नॉर्दर्न रीजन में कौन-कौन से लोग आते हैं ये आपको देखने के लिए सिंपल से आपको करना क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम दिया गया, सिटी का नाम दिया गया, अगर इस सिटी डिस्ट्रिक्ट में आप आते हैं तो आप एलिजिबल है, अगर नहीं आते तो आप नॉट एलिजिबल है। यहाँ पे टोटल दो प्रकार का आपको वैकेंसी निकला हुआ है, ये आप, एक आपका निकला हुआ है Diploma और Graduate यानी कि बीटेक के लिए, और एक आपका निकला हुआ ITI वालों के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं ITI वालों के लिए भी निकला हुआ सेम है नॉर्दर्न रीजन। तो यहाँ पर देख सकते हैं जिस जगह पे आपको लोकेशन दिया गया है, अगर आप वहाँ पर ही एलिजिबल है, अगर आप वहाँ पर रहते हैं तो आप एलिजिबल यहाँ पर, अगर आप वहाँ नहीं रहते तो आप नॉट एलिजिबल है। तो सिंपल सा है, आप चाहे तो वहाँ पर रहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। अब ITI के लिए यहाँ पे देख सकते हैं नाइन थाउजेंड यहाँ पे मिल जाएगा, Diploma के लिए ट्वेल्व थाउजेंड और बीटेक के लिए फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये आपका स्टाइपेंड का रेशियो है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ था मैंने आपको पहले ही बता दिया, आप नॉर्दर्न रीजन यानी कि जिस रीजन के लिए आपका अप्रेंटिसशिप निकला हुआ है उस आपका लगभग उस सिटी या फिर उस डिस्ट्रिक्ट में आपका लोकेशन होना चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले किस किस पोस्ट में कितने कितने वैकेंसी, कैसे अप्लाई करना है, पूरा सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, तो उस डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप एलिजिबल अप्लाई करना चाहते हैं तो फॉर्म का आपको कोई भी फी नहीं लगने वाला, तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा अगर आप एलिजिबल है तो। सो, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कौन कौन से ब्रांचेस वाले किस किस चीज़ में एलिजिबल है। तो सबसे पहले मैं बीटेक का बताता हूँ, फिर Diploma, फिर ITI, लाइन से चलेंगे। तो यहाँ पे बीटेक का जो है तो सिविल में अगर आपने बीटेक किया है, नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल में बीटेक है, नेक्स्ट इलेक्ट्रॉनिक्स में बीटेक, नेक्स्ट यहाँ पे कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बीटेक, नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं आपको एरोनॉटिक्स या फिर एरोस्पेस में बीटेक, और लास्ट आपका जो आर्किटेक्ट में बीटेक। मैकेनिकल में बीटेक नहीं बोला गया, देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ ऑटोमोबाइल का है, तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट अब बात कर लेते हैं यहाँ पे Diploma वालों के लिए। तो Diploma में सिविल में Diploma, नेक्स्ट यहाँ पे अगर आपने इलेक्ट्रिकल में Diploma किया है, नेक्स्ट इलेक्ट्रॉनिक्स में Diploma, नेक्स्ट यहाँ पे कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में Diploma, नेक्स्ट यहाँ पे ऑटोमोबाइल या फिर मैकेनिकल में Diploma. तो Diploma में मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल का ऑप्शन है, बट बीटेक में नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो एरोनॉटिक्स या फिर एरोस्पेस में Diploma. अब यही चीज़ यहाँ पे आर्किटेक्ट में Diploma का ऑप्शन नहीं है, तो आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल है। अब बात करें यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन का, तो देख लीजिए ये पूरा आपको दिया गया है।
सिटी का नाम और आपका डिस्ट्रिक्ट का नाम। तो जो भी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट है आपका, अगर आप आते हैं इन सब में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सो नेक्स्ट अब बात कर लेते हैं, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो पूरा प्रोसेस क्या होने वाला है, क्या क्या आपको कंडीशन है। तो लास्ट डेट जो एप्लीकेशन का रखा गया वो आपका इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। और आपका जो बीटेक होना चाहिए जिस भी डिसिप्लिन में आप अप्लाई करना चाह रहे हैं उसके लिए, और अगर Diploma के लिए करें तो Diploma होना चाहिए जिस भी स्ट्रीम में आप अप्लाई करना चाह रहे हो उसके लिए। नेक्स्ट बात कर ले आपको अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई के लिए सिंपल से आपको जाना है अप्रेंटिसशिप इंडिया के वेबसाइट पे, यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें आपका मोड ऑफ सिलेक्शन का, तो यहाँ पे पहले ही बोल दिया गया आपको मेरिट के बेस पे सिलेक्शन लिया जाएगा और उसके बाद अगर ज़रूरी हुआ तो या फिर इंटरव्यू हो सकता है या फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो सकता है। ज़्यादा चांसेस आपको मेरिट के बेस पे सिलेक्शन होगा और उसका डायरेक्ट आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, क्योंकि आपका मोस्टली जो आपका जितने भी अप्रेंटिस रहते हैं उसमें यही कंडीशन रखा जाता है। नेक्स्ट जो मैंने आपको पहले बताया इंपॉर्टेंट आपका नॉर्दर्न रीजन के रहने चाहिए। और एक चीज़ है आपका अप्रेंटिसशिप का एक रूल होता है कि अगर आपका पास आउट हुए तीन साल से ज़्यादा हो चुका है तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे, उसके बाद आप अप्रेंटिस नहीं कर सकते। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ रखा गया है, 2019 के बाद वाले बैच है यानी 2019 या फिर उसके बाद है तो आप एलिजिबल है, मतलब 2019 बैच, 2020 बैच और 2021 बैच जिसका रिजल्ट आ चुका है वो लोग एलिजिबल है, या फिर जिसका रिजल्ट लास्ट डेट तक अप्लाई करने के आ जाएगा वो एलिजिबल है। अगर रिजल्ट लास्ट डेट तक नहीं आएगा तो आप नॉट एलिजिबल है। तो ये चीज़ बोल दिया गया है। नेक्स्ट आपको एज लिमिट के बारे में बोला गया है, ट्वेंटी सिक्स ईयर्स मैक्सिमम होना चाहिए आपको तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक यू आर कैटेगरी के लिए। बाद बाकी को आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा एज पर रूल्स। अब अप्लाई करने के लिए पूरा प्रोसेस क्या है, तो सबसे पहले अगर आप Diploma या फिर बीटेक है तो आपको M H R D nats dot G O V dot in पर आपको रजिस्टर कर लेना होगा। रजिस्टर करने का सिंपल सा प्रोसेस, आपको नॉर्मल डिटेल्स मांगा जाएगा, वो मैं आपको Official Website पर भी ले जाऊंगा तो दिखा दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है। उसके बाद आपको वहाँ पे क्या करना है, जब आप रजिस्टर हो जाएंगे लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको देख सकते हैं या तो आप ये नंबर है जो ब्रैकेट हटा के है तो इसको आप कॉपी कर लीजिएगा, या फिर आपको इसको टाइप भी कर सकते हैं, वहाँ पे सर्च में जाके टाइप करना होगा फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में, और उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद वहाँ पे सर्च ले लेगा और उसके बाद आपको दिख जाएगा यहाँ पे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का यहाँ पे, तो आपको अप्लाई कर देना है। इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप Diploma या फिर बीटेक है तो M H R D NATS के थ्रू। अगर आप ITI तो उसका अलग वेबसाइट है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब अप्लाई के लिए ये सारा चीज़ आप देख लीजिएगा, नॉर्मल कंडीशन जो चीज़ आपको बोल दिया गया है ये सब चीज़ आप देख लीजिएगा। अब नीचे में पूरा प्रोसेस बताया गया अप्लाई का कैसे करना है, तो ये आपका रजिस्टर का प्रोसेस है पूरा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको इस्टेब्लिशमेंट सर्च करने में जाना है, यहाँ पे देख सकते हैं जब आप रजिस्टर कर लेंगे तो establishment request, then find establishment में, देन यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट में आपको जाना है इस्टेब्लिशमेंट नेम में, then airport authority of India, और उसके बाद यहाँ पे ग्रेजुएट और ग्रेजुएट देख सकते हैं। तो इस हिसाब से आप यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन का जो यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू कलर में दिया गया, तो नॉर्दर्न रीजन पे जाना है, देन नॉर्दर्न रीजन पे अप्लाई करना है। मैं आपको Official Website पे भी ले चलूँगा तो दिखा दूंगा। अब बात कर लेते हैं आपका जो ITI के लिए, तो ITI में देख सकते हैं यहाँ पे ट्रेड्स के बारे में बात करें तो ITI में अगर आपने computer operator programming assistant COPA में अगर आपने ITI किया है तो आप एलिजिबल है, या फिर स्टेनोग्राफर में ITI किया है, या फिर ऑफिस असिस्टेंट या फिर फाइनेंस एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो मोस्टली जो भी होंगे वो पे computer operator and programming assistant में होंगे, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ सीट्स 24 है, वन ईयर का अप्रेंटिस रहेगा, नाइन थाउजेंड आपको स्टाइपेंड मिलेगा। अगर आप नॉर्दर्न रीजन के इन एरियाज़ में आते हैं तो आप यहाँ पे एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का लास्ट डेट देख सकते हैं इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस रखा गया है और ITI बोला गया एन सी वी टी पास होना चाहिए। नेक्स्ट जो आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बोला गया है कि आपको अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन प्रोसेस, तो सिलेक्शन प्रोसेस सेम है, मेरिट के बेस पे होगा आपको सिलेक्शन। उसके बाद आपका डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इंटरव्यू के चांसेस आपके नाक के बराबर है। नेक्स्ट यहाँ पर भी आपको सेम चीज़ बोला गया है कि आपको 2019 या फिर 2019 के बाद के बैच का होना चाहिए। तो जो उन्नीस बैच, 2020 बैच, 2021 बैच जिनका रिजल्ट आ चुका है या फिर लास्ट डेट तक आ जाएगा तो आप एलिजिबल रहिएगा। लास्ट डेट तक अगर आपका रिजल्ट नहीं आएगा तो आप नॉट एलिजिबल है 2021 बैच के लिए। बाद बाकी यहाँ पे 19, 20, 21 जिसका रिजल्ट आ चुका है वो लोग एलिजिबल है। नेक्स्ट यहाँ पे एज लिमिट यहाँ पर भी आपको 26 ईयर्स रखा गया मैक्सिमम एज ऑन तीस नौ दो हज़ार इक्कीस। तो ये चीज़ देख लीजिएगा। अब अप्लाई के लिए इसमें आपको क्या करना है, अगर आप ITI वाले हैं तो आपको जाना है अप्रेंटिसशिप इंडिया की वेबसाइट पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप ITI है तो आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया पे जाना है। यहाँ पर सिंपल से आपको देख सकते हैं ये वेबसाइट है और यहाँ पर आपको जाने के बाद आपको पहले रजिस्टर कर लेना है। अगर आप रजिस्टर नहीं किए हुए हैं पहले से तो रजिस्टर कर लेने के बाद सिंपल से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और उसके बाद आपको लॉगिन हो जाना है उसी वेबसाइट पे। लॉगिन रहने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं ये इस्टेब्लिशमेंट नंबर है ITI वालों के लिए। तो इसको सिंपल से आपको सर्च करना है फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में जाके। इसको आप सर्च कीजिएगा तो आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का। वहाँ पे जाकर आपको अप्लाई कर लेना है नॉर्दर्न रीजन में। मैं आपको दिखा देता हूँ, नीचे भी ये सेम चीज़ आपको पूरा बताया गया है कैसे आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जाना है रजिस्टर पे, देन कैंडिडेट पे, देन उसके बाद आपको अपने नॉर्मल डिटेल से वो सारा कुछ फिल कर लेना है। फिल कर लेने के बाद देख सकते हैं ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा कुछ इस प्रकार का आपको अल्फा न्यूमेरिक रजिस्ट्रेशन नंबर। देन उसके बाद आपको जाना है वेबसाइट पे और सर्च वाले कॉलम पे जाना है। ये सारा चीज़ आपको फिल कर लेना है। फिल कर लेने के बाद आपको जाना है सर्च ऑप्शन पे, सर्च में जाना है, सर्च बाय एस्टेब्लिशमेंट नेम में, और यहाँ पर आपको जो मैंने बताया उस तरह से आप कॉपी कर लीजिएगा और इसके बाद यहाँ पे सर्च बाय एस्टेब्लिशमेंट नेम में आपको पेस्ट कर देना है। और उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपका आ जाएगा, उस पर आपको सिंपल सा अप्लाई पे क्लिक कर देना है, वो अप्लाई हो जाएगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका M H R D NATS का वेबसाइट है। अगर आप Diploma है या फिर बीटेक है तो आपको इस वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं एनरोल पे क्लिक करके रजिस्टर कर लेना। रजिस्टर कर लेने के बाद आपको यहाँ पे जाना है इस्टेब्लिशमेंट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आप यहाँ पे लॉगिन रहिएगा तो आपको ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा फाइंड इस्टेब्लिशमेंट का, जैसे आपने मैंने पीडीएफ में दिखाया, देख सकते हैं। मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ यहाँ जो पीडीएफ में आपको।
सो ये रजिस्टर का है। रजिस्टर कर लेने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर हो जाएगा जैसे, तो आपको यहाँ पर आ जाना है। रजिस्टर के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आप लॉगिन रहेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर कॉर्नर पर आपको लॉगिन किया गया है। लॉगिन जैसे रहेंगे यहाँ पे देख सकते हैं आपको नेम लिखा गया है, इस तरह से आपको नेम रहेगा। लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे होम दिख जाएगा, कम्युनिकेशन, एम्प्लॉयमेंट, अप्रेंटिसशिप और इस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद सेकंड वाले पे जाना है फाइंड इस्टेब्लिशमेंट पे, और फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में जाने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा सर्च इस्टेब्लिशमेंट और इस्टेब्लिशमेंट लिस्ट। तो सर्च इस्टेब्लिशमेंट में जाना है, देन यहाँ पे प्रेफरेंस और इस्टेब्लिशमेंट नेम, तो नेम में जाना है। Then airports authority of India यहाँ पर टाइप करना है, स्पेलिंग देख लेंगे, बिना स्पेलिंग मिस्टेक किए कीजिएगा। और यहाँ पर तीन ऑप्शन खुल जाएगा, southern region, northern region, northern region. तो ये नॉर्दर्न रीजन जो दिल्ली वाला है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं airport authority of India new Delhi, तो इस पर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको जाके अप्लाई करना है। अब नेक्स्ट यहाँ पे इसी प्रकार से बात कर ले ITI वालों के लिए, तो ITI का वेबसाइट मैंने आपको बताया अप्रेंटिसशिप इंडिया, ये वेबसाइट है। यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्टर कर लेना है। अगर रजिस्टर्ड पहले से है तो आपको लॉगिन कर लेना है, नहीं है तो रजिस्टर कर लीजिएगा, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाने के बाद, लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे मेन्यू पे आना है, राइट साइड में जो है यहाँ पे आना है अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ पे। इस पर जैसे आप क्लिक कर लीजिएगा तो नीचे आपको अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पर आपको आना है सर्च बाय एस्टेब्लिशमेंट नेम, यहाँ पर आपको टाइप करना है एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया। जैसे आप टाइप करेंगे आपके सामने उस पर आ जाएगा ऑप्शन, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे करना क्या है, सिंपल से आना है और एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को यहाँ पर से कॉपी कर लेना है। इस तरह से देख लीजिएगा, आपको डैश वगैरह ना आए, इतना ही आपको कॉपी करना है। और उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट नेम में यहाँ पे सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपको इधर उधर टच नहीं करना है, रुक जाना है। उसके बाद जो आएगा ऑप्शन, ये सबको आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद किसी पे भी आप क्लिक कर दीजिएगा, जो आपका जो नाम लिखा है कोलकाता, आपका ये सबको छोड़ के जिस पर नाम नहीं लिखा है, देख सकते हैं डायरेक्ट आपको एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसके आगे आपका कोई भी नाम नहीं है। ध्यान देंगे यहाँ पे R H Q E R है, एन आर का जिक्र नहीं है, तो हम लोग को एन आर क्लिक करना है। तो सिंपल सा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक कर लेने के बाद नीचे आपका ऑप्शन खुल जाएगा, तो आपका जो भी ब्रांच है यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना उसके सामने। अभी यहाँ पे देख सकते हैं आप दिल्ली के लिए कोई भी अपडेट नहीं किया गया लोकेशन के लिए, तो लास्ट डेट से पहले तक ट्राई कर लीजिएगा। अगर दिल्ली का अपडेट कर दिया जाता है तो क्लिक कीजिएगा, और अगर दिल्ली का अपडेट नहीं किया जाता है तो सिंपल से यहाँ पर भी आप किसी में भी क्लिक कर सकते हैं, कोई भी आपको फ़ी नहीं लगने वाला है, तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। बट यहाँ पर एक चीज़ है, दिल्ली का अभी तक ITI में अपडेट नहीं किया गया है। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।